हालो मश्कार प्यारे बच्चो मैं वीजे बंसल मैठ लेक्चरार जाकर ब्लॉग डिस्ट्रिक फत्यवाद से हैं रान एजुकेशन डिपार्टमेंट आज हम अपनी मैठ की क्लास के अंदर कुछ सीखेंगे प्यारे बच्चो आज जो हम आगे शुरू करेंगे हमारे पास एक रचना चैप्ट्रा जो हमारा इसके अंदर हम पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको मार्कर की हल्प से बनाने सिखाए थे कि किस तरिके से आप किसी भी कोशन को बनाएंगे और प्रैक्टिस आपको खुद करने के लिए कहा गया था ठीक है आप सभी ने बनाने के कोशि बनाना ही सीखेंगे कि किस तरिके से अपने प्रकार पैंसिल की हल्प से उनको बनाना है ठीक है जैसे हमारे पास पहला ही कोशन देखें इसके अंदर आपको क्या कह रहा है कि लावूं इसमें उन्होंने कहाया कि एक दी हुई के प्रहमिक बिंदू पर 90 डिग्री के कोन की रचना कीजिए और कारण सहीद रचना की ख़ूष्टी कीजी ठीक है बाकी सारा कम हम कर चुके हैं हम प्रकार PENCIL से बनाना यहाँ सीख रहे हैं आप क्या करेंगे जनर आपने एक लाइन खीचि ठीक है एक लाइन खीचने के बाद आपके पास किया चीज है आप इस लाइ आप देखेंगे ए इह आपके पास देख सकते हैं हमेने प्रकार की चाप लगा देए है हमारे पास यहाँ आपके पास जहाँ और आक uses तो अ हमेशा से आप पहली democrat काटेंगे इहां से आपकी पहली चाप कटती है ठीक है जो यह पहली चाप कटेगी यह हमेशा 60 डिगरी के कौन की होगी इसके बाद इस चाप के उपर रखकर आप ठीक है दूसी चाप लगाएंगे वो हमेशा 60 प्लस 60 120 डिगरी की हो जाएगी क्योंकि एक सिंगल चाप आपके पास पूरे बृत को यह चे बिंदु उन के अंदर कबर करती है ठीक है और चे बिंदू में कबर करने के कारना हमारे पास क्या है आपकी जो पूरी बृत है वो कंप्रीड हो तो मैं तो 360 साथ डिग्री तीन सो साथ को हम छे से भाग करते तो साथ हो गया तो मतलब एक चाप के अंदर आपका साथ डिग्री का कौन कवर होता है ठीक है अब हम इन अब डिग्री का कौन नाने तो इसी बिंदू पर रखते हुए हम ठीक है उपर की तरफ उतनी ही प्रकार को कम ज्याद ठीक है अब चाप लगाने के बाद आपके पास जो भी यह दोनों चाप ठीक है इनको आप नाम देंगे सभी को कुछ ना कुछ जैसे माली जी आपको ने इसको रेखा को नाम A B दे दिया ठीक है माली से इस बिंदू को आप C नाम दे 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 इस बिंदू को D नाम दे इसको तो the नाम देदे यह दोनों जहां पसे मिल रहें इसको बिंदू एफ नाम देदें आप ठीक है वो हमारी चोइस पर डिबेंड करता है कि हम क्या नाम देना चाहते हैं फिर हम क्या करेंगे इन दोनों बिंदू को ए और एफ बिंदू को मिलाते हुए हमारे पास एक रेखा आपकी रचना है और कुछ नहीं है ठीक है उसमें लग से और कोई निया काम नहीं करना आपको सिर्फ जैसे धंग से आपने बनाया उसी धंग से ठीक है लिख देना ही आपकी रचना कहलाती है इसके साथ ही मैं हम दूसरा कोशन पर भी बात करते हैं दूसरा कोशन अगर आपक केरण के प्रांबिक बिंदु पर पंतालीज डिग्री के कौन की रचना कीजिए और कारन सही रचना की प्रिस्ट्री कीजिए अब हमें क्या करने है कि बनाने गो यह करेंगे मतलब अब उसके क्या करेंगे हम प्रकार का माप इसको थोड़ा सा कम या ज्यादा खोल देंगे ठीक है थोड़ा सा कम या ज्यादा खोलने के बाद हमारे पास इस बिंदु पर रखें में zhom 0 से 90 इसको आप एक निया नाम देंगे ए एफ तक आप जा चुके हैं तो जैसे हम इस बिंदू को एक निया नाम देते हैं जी बिंदू हमारे पास तो सी जी का हम समद्रिवाजक खीचेंगे ठीक है है किसी भी कॉन का जीरो के साथ ही समद्राज़न कहां ठीक है तब भी आप इतनी काफ़ कर लगाएंगे तब भी काट सकते हैं जैसे मैं अगर imagining अंहां यह छाप झाप थी आपके पास जितनी ही अपने पहले खोलिक थी अगर आप इतनी ही जाप खोल कर भी चाप जाएंगे तब भी कोई प्रॉडम नहीं है तब भी आपके पास उसी बिंदू पर से गुज़रेगी ठीक है अब यहां पर देखें आपके पास जो आपने जीरो से नभी अजप्रकार अधी खोल कर किया था उसके अंदर हमारे पास क्या चीज़ रहेगा उसमें भी ठीक है आप इन दोनों बिंदूओं को मिलाते हुए ठीक है हमारे पास एक रिखा खीच देंगी ठीक है रिखा खीची हमने थोड़ा लाइट कलर का आरकर है मैं यूज़ कर लेते हूं अधिक है यह मारे पास 45 जिग्री का हो गया अब जैसे मेरे आपको कहा था है कि आप परकार उतनी ही खोल कर रखते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं देखें उतनी ही परकार खोले रखें आप यहां से चाप लगाने कोशिश करें यहां से चाप लगाएं ठीक है तब भी ज्यादा का चक्कर नहीं पड़ेगा कि आपकी प्रकार है जो प्रकार है पैंसिल है वो कम ज्यादा हो जाएगी ठीक है अब देखें उसी लाइन के बिंदों में से यह गुजर रही है हमारे पास लाइन ठीक है यह हमारे पास 45 जिग्री के कोन को बनाने का फिक्का हो गया अब इसका दूसरे दिकर पर भी हम चर्चा करेंगे लेकिन अगले कोन के बाद अगला कोन देखें तीसरे कोशन में आपको क्या करा है तीस डिग्री का कोन बनाने के लिए कहा गया है अब तीस डिग्री का कोन बनाने के लिए हम क्या करेंगे किस प्रकार से इस पर काम करें पर देखते हैं 30 जिग्या कौन आने के लिए वैसे ही जैसे हमने भी किया हम सबसे पहले एक लाइन लेंगे मारे पास थीक है अपने लाइन खीच देंगे लाइन खीचने के बाद आप इसको नाम दे देते हैं माल लीजिए आप इसको A और B नाम दे दें ठीक है फिर उसके बाद इस रेखा के उपर आप एक ठीक है चाप लगाएंगे कौन की इस तरी के से हमारे पास देखिए अगर हमारे पास ठीक है यह चाप लग जाएगी आपकी चाप लगने के बाद आपके पास यहां रखकर जो पहली चाप लगाएंगी वह आपकी 60 डिग्री की चाप होगी ठीक है यह मारी 60 डिग्री की चाप होगी अब हमें क्योंकि 30 का बनाना है 30 का कौन 60 से छोटा ही होगा तो 0 और 60 का जो संद्रहजय के आधा है वो 30 बनता है तो आप यहां से क्या करेंगे यहीं से 0 से रखकर एक चाप इधर लगा दिए और 60 से एक चाप इधर लगा देंगी ठ आपके पास कितने का कौन होगा 30 ड्गरी का कौन होगा ठीक है कितनें डिग्री का को नब कर ले 2007 कर दो इसको दीक Single और इसको इनाम देंगा इसाट रर्哥श आपके पास संद्रीगी बसमें दाता है पहला बहुए आप्के पास अप्छल्ण आठीज़ पास 20-2002-TX-12-obi को मना लिए हम इसके साथ-साथ दूसरे वह सबस्क gjू पर 12 चर्चा करते हैं 12 कोशिन्भ दार दिवारा चर्चा करते हैं Mhm एक त्रिका हम ने यह किया था ठीक है अपनी पिशले कोशें से अंदर 90 कोम नाया और 0,90 का अधा कर दिया हम ने 45 जेग्री का बन गया दूसरा त्रिका हम यह कर रहे हैं हमने 60 degree का कौन मनाया, 60 से हमने 0 और 60 का संदराज़ खीचा, तो हमारे पास 30 का आ गया, अब हम 30 और 60 का संदराज़ खीचेंगे, ठीक है, आप देख भी सकते हैं, अगर आप 30 और 60 का संदराज़ खीचते हैं, मतलब 30 और 60 को जोड़कर अगर आधा करें, तो 90 और 90 का आधा हमारे पास कितना हो जाएगा, 45 degree बन जाएगा, ठीक है, इस तरीके से, तो हम क्या करेंगे, 30 और 60 का संदराज़ खीचेंगे, उसके लिए प्रकार यहां रखेंगे, ठीक है, एक चाप लगा देते हैं आप, ठीक, फिर बिंदू D पर रखेंगे, और चाप लगा देंगे, ठीक है, जहां पर यह दोन्य चाप आपस में कट रही हैं, ठीक है, उसको माल दीजे, जैसे ह इस बिंदू को हमाल, यह F नाम दे चुके हैं, इस बिंदू को आप G नाम दे दीजे, ठीक है, जी नाम देने पर हमारे पास क्या हुआ, यह जो नहीं रेखा बनेगी आपके पास, इस बिंदू और इस जी बिंदू, दोनों चाप जहां काट रही हैं, इनको मिलाने वाली इस बिंदू मुति जो रेखा बनेगी, यह आपके पास क्या हो जाएगा, 45 डिघरीु का कौन हो जाएगा, अर्थात आपके पास 45 डिघरी का कौन मनाने के लिए, दो तरह कह गे, एक आप 40 डिघरी उने कौन बना कर उसकी हेल्प से बना सकते हैं, ऊर दूसरा आप 40 डिघर का second भाग, तीसरे कोश्चिन के second भाग में क्या दे रहा है हमें, अगर आप देखते हैं, इसमें में क्या दिया गया है, साड़े- बाइस डिगरी का कौन दिया गया, ठीक है, अब साड़े- बाइस डिगरी का कौन बनाने के लिए, पहला त्रिक का आपके पास, ठीक है, हम 0,45 का आधा करके साड़े बाइस डिगरी का बनाएंगे वही चीज यहां पर आपके पास आप चाहें तो उतनी ही प्रकार इसी चीज नहीं खोल के रख सकते हैं और कम जादा भी करना चाहें तो आपकी 24 है यहां पर ठीक है क्योंकि संदुराज़े खिसते हैं तो उसमें कोई प्रॉलम नहीं है आपके पास लेकिन यह 6,120 यह वाली जो चाप जैसे 90 की लगानी है 45 की लगानी है आप प्रकार को कम जादा कर लेंगे कभी कोई गलती नहीं होगी ठीक है लेकिन जब आपको यह 6,120,120 की चाप लगानी है इसमें आपकी प्रकार जितना AC है उतनी ही खुली होनी चाहिए उससे ज्यादा कभी भी नहीं खुली होनी चाहिए ठीक है तो आपने C बिंदू पर रखकर चाप लगा दी फिर आप जैसे माल लीजे इसको अगर आपने नाम यहां पर नहीं दिया हुआ ठीक है आपके पास E F G तक हो चुक है यह आपके पास H बिंदू है जिसको आपने A H से मिलाकर 45 का कौन मनाया था ठीक है और इसको आपने माल लीजे आई नाम दे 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 हैं जह से LINE आपके चाप से गुजर रही है अब I पर राखेंगे आप ठीक है आई पर र requiresने पर आपने चाप काड़ देंगे में चाप कटगे आपके पास द्रहनों चाप जहां आपसमें कट रही है वह आपके पास माल लीजे इमन्हाट लीजे अफस हो गया थिक Wir बिंदू J को और A को मिलगते हुए हमने रेखा खीच देंगे हमारे पास ठीक है मिन दू J और A को मिलगते हुए जब रेखा खीचेंगे यह question number 2 का था और यह आपके पास तीसरे question का second भाग हो गया हमारे पास ठीक है ऐसे ही अब हम देखते हैं हमारे पास आगे हमारे पास question number 3 के तीसरे भाग में क्या करे रहा है आपको 15 degree का कौन कह रहा है 15 degree का कौन करने के लिए हमें क्या करना होगा जैसे हमने 0 से 60 का आधा किया ठीक है 0 से 60 का आधा गया 30 बनाया अब 15 हमारे पास 0 और 30 का आधा हो गया ठीक है तो आप 0 और 30 का आधा करेंगे तो आप पहले बिंदू C पर रखेंगे ठीक है यहाँ पर एक प्रकार की चाप लगा दी आपने फिर बिंदू E पर रखेंगे अपने प्रकार की दूसी चाप लगा दी इन दोनों चाप को मिलाने पर हमारे पास जो एक नई चाप बनी है ठीक है जिसको आप कोई नाम देना चाहिए जैसे हम G तक दे चुके हैं तो H बिंदू नाम दे देते हैं आप A और H को मिला देंगे ठीक है A और H बिंदू को मिलाने पर हमारे पास देखें यह बिल लाइन आगी तो यह कितने के लिए होगी आपके पास 15 डिगरी के लिए होगी ठीक है यह लाइन कितने की होगी आपकी 15 डिगरी की यह हमारे पास देखें पंतालीस कोश्चन था हमारे लिए क्या था कोश्चन पर दो का अंसर था बनाने का तरिक्का और ये हमारे पास 30 डिगरी तीसरे का पहला भाग था और ये हमारे पास तीसरे का ठीक है तीसरे कोश्चन का तीसरा भाग है 15 डिगरी का कौन अब साड़े 22 का बनाने आपके पास हम इस लीकर दीजिए जेसे करें फिर उसका आधा करके भी जाएगा तो हम cooking करते हैं, मробकर को लग रहा है कि games थोड़ी सी दिक्कत हो रही है सही चाल पे नहीं लग पाएंगी को झिए प्रकार कोछा सब कम ज्यादा कर देजी है ठेके हैं प्रकार को कम जदा करने पर आपके पास एक पॉइंट पर कटती मिलेगी यहां पर देखने पर आपको दो यहां लग रहा है कि कई पॉइंट होते हैं ठीक है ना लेकिन जब आप पैंसिल से करेंगे तो आपको बिल्कुल लगजट साफ सपस्ट हो जाएगा ठीक है फिर वहां आपकी गलती नहीं होगी यह आपके पास क्या गया पंदर और तीस काड कॉशन नमबर फॉर के फर्स्ट भाग में हमें क्या कह रहा है ठीक है वो दिखेंगे उसके अकॉडिंग हम कॉशन को कवर करेंगे हमारे पास ठीक है कि किस प्रकार से आपको करने है कोशन में फॉर्थ के फर्स्ट पार्ट के लिए हम वही है एक रिखा खिचते हैं हमारे पास ठीक है आपको दी गई हम अपनी तरफ से क्योंकि दी है तो इसके अंदर से 55 डिगरी का कौन बनाने के लिए का इनोंने हमने एक लाइन खीच दी ए भी रिखा खंड कीच दिया ठीक है अभी इस एभी रिखा खंड के उपर हम क्या करेंगी चाप लगाएंगे हमारी ठ ठीक है चाप की च्वाइस आपकी पास ठीक है कम ज्यादा जितनी मर्जी आप लगाना चाहें लगा सकते हैं ठीक है आपके पास यह आगी आपके पहले ही चाप लगा दिए साथ की होगी साथ पर रखकर आप दोसी चाप लगा देंगे क्योंकि साथ 75 डिगरी का कौन साथ से बड़ा होता है तो इसलिए में यह तो करना ही करना पड़ेगा ठीक है अब साथ और 120 का आगया हमारे पास यह साथ की चाप है यह 120 की चाप है इनको नाम दे देंगे आप डिशए इसको सी नाम दे दिया यह इंद दू हो गया और यह अगया करेंगे हम पचात्र का कोन बिच में आएगा यह पर आएगा कोन हमारे पास तो हमोनगे करेंगे 46 को निइंगे उसमें कोई problem नहीं हो इसमें कोई issue नहीं आपका अपने यहां पर खी रखें बंडू डी पर और चाप लगा देंगे ठीक है यह ताकि दूसरे तरफ यह रख जाए वह चीज हो जाएगी अब हमारे पास यहां से इस मालनी जे E F तक हो चुक है हमारे पास इस बिंदू को अपने F नाम दे दिया ठीक है अभी इस A और F बिंदू को मिलते हुए अपने क्रेखा खीच देंगे क्योंकि हमें 90 का कौन तो चाहिए नहीं जैसे हमने पिछे कोशनों में किया है आपको जिस कौन तक पहुंचने के दूसरे कौनों के लिए लाइने खीचनी ही खीचनी पड़ी तो उन सभी में क्या करें उन सभी को डॉटर लाइन खीच लें महले कि वह जुरुर्त मन में नहीं है जैसे मालनी जापको इस कोशन में 22 डिग्री का करना हो तो आप इस लाइन को 90, 90 से 45, 45 से 26 ठीक है इन दोनो तो जी का समद्राद खिचेंगे डी से मैंने चाप लगार की है जी से चाप और लगा दूँगा यहां पर रखेंगे आप ठीक है यह चाप लगी आपकी यह चाप लगने के बाद जिस भी चाप पर वह आपको इसमें मिली है माल लीजे ए फजी हो गया तो इस बिंदू को म मैं H नाम दे जता हूँ ठीक है अब आप A और H को मिला देंगी ठीक है A और H बिंदू को मिला देंगे आप तो आपके पास जो यह रिखा बन जाएगी ठीक है यह आपका क्या हो गया पचात्तर डिगरी का कौन हो गया clear है हमारे पास हमारा ही क्या होता है fourth question का first part है आगे second part में अगर आप देखेंगे क्या देर अपको second part में कह रहा है क्षपांट्स डिगरी का क्वण बनाए 105 के लिए भी बिलकुल यही चीज़ आपकी रहेगी ठीक है पहले आपúp 60 120 120 का बनाएंगे क्योंकि 105 एक सो पांच 90 और 120 के बीच में आएगा ठीक है तो हम इसी कोशन के ओपर इसी फिगर का यूज करके फिर 105 का बना रहे है तो 75 का बनाने की जूरत नहीं है ठीक है कहीं सोचे कि 75 का भी बनाना होगा मैं मैं सरफ आपको इस एक कोशन के अंदर कोशन Yeah, we end screen察 être just this 105 का बनाना है आपने ही यहांपर रखेंगे परकार ठीक है हमारे पास आपकी परकार गई चाब लगी हु요 फिर और नभे वाले बिन्दु पर रखेंगे बिन्दु G पर ठीक है इहां से आपके पास देखेंगे अगर आप देखते हैं ठीक है यह कट गी आपके पास दोनों जहां पर मिल रहे हैं आपके पास देखें एच बिंदू आप मने नाम दे चुके हैं माल लिजे इस तरफ आपका एच था यह आपके पास क्योंकि यह तो बना नहीं होगा अपने यह वाला बनाएंगे तो आप इसको एच नाम दे दिया अब हमारे पास वही काम करेंगे क्या चीज हम एच और एबिंदू को मिलाते हु ठीक है अपने इरिखा कीज दी इरिखा जहां से गुजरगी यह आपके पास क्या हो गया 105 डिग्री का कौन हो गया हमारे पास ठीक है 105 डिग्री का हो गया मतलब यह हमारे पास 4th question का second part हो गया ठीक है आपके पास अब आगे देखेंगे हमारे पास next हमें क्या करना है 135 डिग के अंदर जब 135 डिग्री का question मनाना हमें तो उसको हम किस त्रीके से करेंगे सबसे पहले वही चीज ठीक है आपको एक रेखा दिगरी का कौन बनाना आपको चोथे कोशिन के तीसरे भाग में वह 120 से बड़ा होता है ठीक है तो आपको कम से कम तीसरी चाप तक की जुर्त महसूस होगी तो उस चीज़ के करन हम तीसरी चाप तक भी जाएंगे आप यहां से चाप लगा लगते हैं बृत की ठीक है यह चाप लगा लिए आपने यहां पर आपके पास जहां भी टच करेगी उस बिंदू से आप पहली चाप लगाएंगे 60 डिगरी की फिर 60 डिगरी से हम दूसरी चाप लगाएंगे ठीक है 120 की आगी हमारे पास फिर 120 से हम तीसरी चाप लगाएंगे ये हमारे पास तीसरी 180 की चाप होगा अब आप इनको नाम दें हो गया और ये बिन्दू F हो गया आपके पास ठीक है अब हमें क्या करना हो हमें 135 35 degree का कौन मनाना है इसके लिए दो त्रीक्चे आपके पास ठीक है या तो आप नबे का बना दें 90 और 180 का आधा कर देंगे तो हमारे पास 135 बन जाएगा ठीक है क्योंकि आप देख सकते हैं अगर आप 90 और 180 का आधा कर देते हैं तो वो 270 बनता है और 270 का आधा हमारे पास क्या बनता है 135 दिगरी बनता है एक त्रिक्खा तो आपके पास यह आते है कि 135 बन जाएगा ठीक है दूसरा त्रिक्खा आपके पास क्या आता है आप क्या करें 120 और से आधा 120 170 का आधा करेंगे संदिर जड़का करेंगे दोननों का जूर करके 300300 का आधा 150 हो जाएगा ठीक है फिर 150 का आधा कर दें 120 070 का आधा कर देंगे 270 ठीटथी की हिसकतर का अधा करक क्योंकर कि इस न आप से 1947 टिक है यह भलत पास यहां दोननों ई हाइ से आप जैसा मर्जी चाहें कर सकते हैं ठीक है क्योंकि आपकी प्रैक्टिस नब्बे पर ज्यादा हो चुकी है हो जाते है थोड़ी सी ठीक है तो मैं यहां पर आपको नब्बे से भी दिखा रहा हूं करके ठीक है और 135 पर भी करके दिखाऊंगा दूसरे 150 पर भी पहले मैं ए अपने चाप लगा दी किस ऐ आपने चाप लगा these दोन हो चाप को मिलाने वादी आप एकाखी देंग्या हमारे पस चाप खीज दिया अपनी माल लिजे बिंदू G पर मिलती है और ये बिंदू आपका H हो गया ठीक है अब H और F का समझ राज़ा खीचेंगे उसके लिए वही चीज है हमारे पास आदे से ज़्यादा प्रकार खोलना ठीक है यह जितनी प्रकार है उतनी ही चाप लगा लेना कि तब भी कोई दिक्कत नहीं है उसे कोई फर्ग नहीं पड़ेगा हमारे पास बिंदू F से लगा ली फिर बिंदू H से लगाएंगे हम एच से चाप लगा दी हमने ठीक है दोनों जहां कट गी आपस में ठीक है वह हमारे पास क्या हो गया हमारा बिंदू H तक आ चुके है तो बिंदू I नाम दे दे देते हैं उसको आप A और I को मिला देंगे ठीक है आपने A और I को मिलाया यह लाइन थोड़ी जी ब्रेक कर गया मैं सीधी लाइन जानी थिंग ठीक है यह आपके पास हो जाएगा यह विंदू हमारे पास क्या आ गया ठीक है H I यह आपके पास 135 degree का कौन हो गया ठीक है में चोथे question का तीसरा भाग यह आपके पास दो तरिके हैं दोनों में से जो मर्जी आप चाहें यूज कर सकते हैं ठीक है जैसे पहला तरिका तो ही होगा दूसरा तरिका में देखते हैं क्या करेंगे सेम इसी प्रसेस का यूज करते हुए आपने 120 जैसे यहां 60 और 120 का अधा नब्बे किया नब्बे की जगा फिर आप क्या करेंगे 120 और 180 का अधा करेंगे 150 यहां से लाइन जाएगी आपकी ठीक है फिर 120 और 150 का संद्राज़ खिच के आपके पास 135 डिग्री का बन जाएगा ढा inside process देखें हमारे पास दूसरी वीदी से कि किस प्रकार से करना हैं आपने वही लाईन कीच देंगे तो सबसे पहले रेकाकुणा कीचेंगे ठीक है अब उसके बाद हमने क्या करना है इस पर चाप लगाएंगे हमारे पास ठीक है अपनी चाप लगा दिनी इस पर यहां पर रखकर आपके पास पहली चाप काटेंगे यह एक साथ की होगी फिर साथ हली चाप पर काटकर दूसरी काटेंगे 120 की हो जाएगी फिर दूसरी पर रखकर तीसरी चाप को काटेंगे हमारे पास ठीक है वो हमारी 180 की चाप हो जाएगी अच्छा ख्या लखेंगे कई क्या करते हैं जैसे इस लाइन को थोड़ा सागे बढ़ा कर यहां से पहली 60 की चाप दूसरी चाप इदर से खीज देते हैं वो गल्त है परसेस गल्त है वो ठीक है इस बात का हमेशा क्या लखें वो परसेस गल्त है आपका यह को जुरूरी नहीं है कि पहली चाप आपने इदर लगाई दूसरी चाप इदर से लगाई ठीक है वो भी 60 की होगी फिर इन दोनों का आदा करके नब्बे का कोन बना था बन गया बिल्कुल सही है लेकिन करने का प्रसेस गल्थ है क्योंकि mathematics में आपके अंसर से साथ जासाथ आपके प्रसेस की भी importance होती है ठीक है ऐसा नहीं है कि हर चीज ही आपकी हर जगा ठीक हुती है ठीक है मैं प्रसेस की बात क्यों कर रहा हूँ जैसे मैं एक example लेता हूँ करते हैं तो आपके पास टैंसल होकर 1y4 आएगा आप 1666 को 6664 से डिवाइड करते हैं ठीक है तो आपके पास कटने पर 1y4 आपता है ठीक है अगर आप यहां पर मैंने भी देखो काट कर दिखाया नहीं अगर आप यह दिमाग के अंदर एक परसेस बठा लें ठीक है मैं अगर आपने यह परसेस कर लिया कि 66 यह चीजें ठीक है कि मेरा यह 1y4 आजाएगा यहां से वह गल्त हो गया क्योंकि यह पूरा कैंसल हुआ है ठीक है यह पूरा कैंसल हुआ है ठीक है आपस में क्योंकि अगर आप नहीं यहां पर यह ही परसेस यूज करते है तो आपके आपने जैसे कर लिया अब 120 और 180 का माधा करेंगे ठीक है जैसे हम पहले बात कर चुके है 120 के उपर रखेंगे ठीक है आपके पास यह दोनों मिल गए माली जैन को नाम देने आप गए अपने c d e f यह दोनों जहां मिलगे आपके पास बिंदू g हो गया ठीक है अब आप क्या कर रहे हैं बिंदू a और बिंदू g को मिलाएंगे क्योंकि आपके पास यह 150 का कौन बनेगा यह तो आपका अंसर नहीं है आपको यहां तक तो पहुंचना नहीं था ठीक है तो इसलिए आप क्या करेंगे इस line को daughter ले लेंगे ठीक है उसके बाद आपके पास क्योंकि इसके साथ सद आपको मला की अब हम 135 तक पहुंचने के लिए हम क्या करेंगे हमारे पास उसी process के अंदर चलते हुए 120 और 150 का संद राज़ा खेचेंगे ठीक है यहां आपने प्रकार रखी और यह चाप काड़ दी क्योंकि दूसरी तरस मेरे चाप लगाई रखी है ठीक है इसको बिंदू G और नाम दिया तो इसको बिंदू H नाम दिया मला है एच और E से चाप लगा लिए हमने और जहां पर यह आपस है मिली वो बिंदू I हो गया मेरे पास ठीक है अब क्या करेंगे हम A और I बिंदू को मिला देंगी ठीक है A और I बिंदू को मिलाएंगी तो आपके पास यह क्या होगा 135 दिगरी का कौन बन जाएगा ठीक है यह हमारे पास क्या आगा 135 दिगरी का कौन आगया मतलब चोथे कौशन का हमारा तीसरा भाग हो गया ठीक है यह हमारा अंसर हो जाएगा इसके बाद देखिएंगे हमारे पास हमारा नेक्स्ट कौशन कौशन नमबर हमारा 11.1 का लास्ट कौशन फिफ्थ कौशन उसको हम किस तरिके से करेंगी कौशन बर 5 में कौशन 5 से पहले 3 और 4 का भी दियां दें 3 में आपको निमन मापों के कौनों की रचना करने के लिए का था 4 कौशन में कोनों की रचना करने के साथ उसको चान द्वारा मेंस D की सहता से जांच करने के लिए भी कहा गया था ठीक है ना वो D से आप अक्चल में माप कर देख सकते हैं कि आपके कौशन सही बने है या नहीं बनी कौशन 5 में क्या कर रहा है संभाहू तिर्बुज गरजना करनी है जब इसकी बुझा दी हो और कारण सही द्रचना भी कीज़े ठीक है अब हमें तो संभाहू तिर्बुज बनानी है मैं इस तरफ का स्केल की साइड यूज कर लेता हूँ जहां मुझे पता नहीं है कि कितने सैनिमेटर की मैं बुझा खीच रहा हूँ ठीक है प्रकार को उतना ही खोलने के बाद आपने इस ए बिंदू पर रखकर आपने चाप उपर की तरफ लगा देनी है ठीक है यह चाप लगा देंगे आप चाप लगाने के बाद हमारे पास क्या करेंगे आप बिंदू B पर आगे करेंगे बिंदू B से भी चाप लगाएंगे ठीक है उतनी ही प्रकार खुली रहेगी आपकी ठीक है जहां पर आपस में दोनों चाप कटगी आप देख रहे हैं मारे पास दोनों चाप जहां कट रही है वो बिंदू हमारे लिए C हो जाएगा हमारा ठीक है इस बिंदू C से ठीक है इस बिंदू C को हम बिंदू A और बिंदू B से मिला देंगे जैसे मान लीजे बिंदू B है और यह आपके पास बिंदू C हो गया हमारे पास ठीक है बिंदू B और बिंदू C को मिलाते हुए एक रेखा कीज देंगे ठीक है हमारी रेखा होगी ऐसे ही हम दूसरी तरफ करेंगे बिंदू C और बिंदू ए इन दोनों को मिलागते हुए ठीक है हम रेखा कीज देंगे अपनी पैंसिल से ठीक है मैं यहां स्केच यूज कर रहा हूँ जब आप करेंगे तो आपके पास पैंसिल होगी पैंसिल से एक ही कलर आएगा ठीक है यह सिर्फ आपके थोड़ी सी धे ट्eksैट की क्लास को एक्टिव करने के लिए तकि आपको थोड़ा सा बने आपको दिखने में कलर फूर लगे चीज के इन है लगणी स्केआँ का यूज किया है अए ओके कि लिए च्टेवरेंट्स इंट यू स्टेविए मेंके प्रेंट्स ठैक्ट्स टू ओ